Hello everyone, welcome to our YouTube channel only UPSSSC। कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। और लेक्चर को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी हिट कर दीजिएगा, जिससे कि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल पाए। और लेक्चर को शेयर करना मत भूलिएगा। पहला क्वेश्चन है, संविधान सभा का गठन किसके सिफारिश पर किया गया? लॉर्ड माउंटबेटन योजना, क्रिप्स प्रस्ताव, कैबिनेट मिशन या फिर अगस्त प्रस्ताव। तो आपको बताना है संविधान सभा का जो गठन है यह किसके सिफारिश पर किया गया? तो यह जो है कैबिनेट मिशन की सिफारिश पर किया गया। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। आप लोगों को जो है पॉलिटी क्वेश्चन आज कराए जा रहे हैं जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आप लोग पूरा लेक्चर देखिएगा, लेक्चर को बीच में मत छोड़िएगा, आपसे रिक्वेस्ट है। क्वेश्चन नंबर टू है, कैबिनेट मिशन भारत कब आया था? चौबीस मार्च उन्नीस सौ पैंतालीस, चौबीस मार्च उन्नीस सौ छियालीस, आठ मार्च उन्नीस सौ छियालीस या फिर नौ अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस। वैसे सबको पता होगा कि जो कैबिनेट मिशन है भारत कब आया था, तो यह जो है चौबीस मार्च उन्नीस सौ छियालीस को आया था। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना किस देश के संविधान से लिया गया है? ऑस्ट्रेलिया से, फ्रांस से, कनाडा से या फिर यूएसए से। तो आपको बताना है भारतीय संविधान की प्रस्तावना किस संविधान से ली गई है? यूएसए से ली गई है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। यूएसए से और क्या लिए गए हैं? तो यहाँ से जो है मौलिक अधिकार लिए गए हैं, मूल मौलिक अधिकार लिए गए हैं यूएसए से। और फ्रांस से क्या ले क्या लिया गया है? तो फ्रांस से जो है गणतंत्रात्मक गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था ली गई है फ्रांस से। ऑस्ट्रेलिया से क्या लिया गया है? तो ऑस्ट्रेलिया से जो है समवर्ती सूची ली गई है। कनाडा से क्या लिया गया है? आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए। कनाडा से क्या लिया गया है? तो यहाँ से जो है संघात्मक विशेषताएं ली गई हैं, संघात्मक विशेषताएं। तो आप लोग सारी नोट डाउन कर लीजिए कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना किस देश से ली गई है, तो यह जो है यूएसए से ली गई है। और अमेरिका से के लिए क्या लिया गया है? तो मौलिक अधिकार लिए गए हैं। फ्रांस से गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था ली गई है। ऑस्ट्रेलिया से समवर्ती सूची ली गई है। कनाडा से संघात्मक विशेषताएं ली गई हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, प्रस्तावना की भाषा किस देश से लिया गया है? ऑस्ट्रेलिया से, यूके से, यूएसएसआर से या फिर दक्षिण अफ्रीका से। तो आपको बताना है कि जो प्रस्तावना की भाषा है किस देश से ली गई है। आप लोगों को ऐसे पता होगा कि जो प्रस्तावना की भाषा है किस देश से ली गई है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यह जो है ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। और ऑस्ट्रेलिया से क्या लिया गया है? अभी मैंने आपको बताया है समवर्ती सूची ली गई है। मैं आप लोगों को इसलिए बार बार बता रही हूँ ताकि आप लोगों को याद हो जाए। और यूके से और क्या लिया गया है? और अगर पूछ लिया जाए यूके से क्या लिया गया है, तो यूके से जो है संसद और राष्ट्रपति, राष्ट्रपति ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और दक्षिण अफ्रीका से क्या लिया गया है? तो यहाँ से जो है संविधान संशोधन की प्रक्रिया ली गई है, संविधान संशोधन की प्रक्रिया। और यूएसएसआर से क्या लिया गया है? मतलब रसिया से, रसिया से क्या लिया गया है? तो यहाँ से जो है मूल कर्तव्य लिए गए हैं, मौलिक कर्तव्य लिए गए हैं।
मौलिक कर्तव्य लिए गए हैं। और मौलिक अधिकार कहाँ से लिए गए हैं? मौलिक अधिकार जो है अमेरिका से लिए गए हैं, मौलिक कर्तव्य यूएसएसआर से लिए गए हैं, ऑस्ट्रेलिया से प्रस्तावना की भाषा ली गई है और समवर्ती सूची भी ली गई है। यूके से जो है संसद और राष्ट्रपति लिए गए हैं और दक्षिण अफ्रीका से जो है क्या लिया गया है, यहाँ से संविधान संशोधन की प्रक्रिया ली गई है। आप लोगों को मैंने सारे पॉइंट्स नोट डाउन करा दिए गए हैं जो भी आपके ऑप्शन में दिए गए हैं, तो आप लोग अच्छे से नोट डाउन कर लीजिएगा। और अगर आपको लेक्चर पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। Question number question number five है, झंडा दिवस किस तिथि को मनाई जाती है? बीस जून को, बाईस जुलाई को, पंद्रह अगस्त को या फिर चौबीस मार्च को? तो आपको बताना है झंडा दिवस किस तिथि को मनाया जाता है, तो यह जो है बाईस जुलाई को मनाया जाता है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि झंडा जो है इसकी लंबाई और चौड़ाई कितनी है, तो यह जो है कितनी है, तीन अनुपात दो है। लंबाई तीन है और चौड़ाई दो है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, उद्देश्य प्रस्ताव को किसने पेश किया था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, सरदार पटेल ने या फिर एम ए जिन्ना ने? तो आपको बताना है उद्देश्य प्रस्ताव को किसने पेश किया था, तो यह पेश किया था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, संविधान सभा की प्रथम बैठक कब की गई? नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को, ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को, पाँच मार्च उन्नीस सौ पैंतालीस को या फिर आठ मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को? तो आपको बताना है संविधान सभा की प्रथम बैठक कब की गई थी, तो यह जो है नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को की गई थी। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर एट है, संविधान दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? छब्बीस जनवरी को, पंद्रह अगस्त, छब्बीस नवंबर या फिर चौदह अगस्त? तो आपको बताना है संविधान दिवस जो है किस तिथि को मनाया जाता है, तो यह जो है छब्बीस नवंबर को मनाया जाता है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि संविधान संशोधन जो है, और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि संविधान संविधान जो है कब लागू हुआ था, तो यह लागू हुआ था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को। छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को लागू हुआ था। और यहाँ के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो यह जो है सच्चिदानंद सिन्हा थे, सच्चिदानंद सिन्हा। और संविधान जो है कितने समय में बन गया था? तो यह जो है दो वर्ष दो वर्ष ग्यारह माह ग्यारह माह अट्ठारह दिन, इतने दिनों में जो है संविधान बना था। ये सारे पॉइंट्स आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा।
तो आपको बताना है संविधान दिवस किस तिथि को मनाई जाती है? तो यह जो है छब्बीस नवंबर इसका सही आंसर था। क्वेश्चन नंबर नाइन है, मूल संविधान किस भाषा में लिखी गई थी? हिंदी में, तमिल में, संस्कृत में या फिर अंग्रेजी में? तो जो मूल संविधान है किस भाषा में लिखी गई थी? तो यह जो है अंग्रेजी में लिखी गई है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। इसमें जो है हिंदी का यूज़ नहीं किया गया था। क्वेश्चन नंबर टेन है, संविधान सभा का प्रारूप किसने तैयार किया था? जे वी कृपलानी ने, के एम मुंशी ने, वी एन राव ने या फिर सरदार पटेल ने? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो संविधान सभा का प्रारूप है किसने तैयार किया था? तो यह जो है जी वी एन राव ने तैयार किया था। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है, V N Rao. Question number eleven है, संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान को कब अंगीकृत किया गया था? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ उनचास, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ पचास या फिर आठ मार्च उन्नीस सौ उनचास। तो संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान को कब अंगीकृत किया गया था? तो यह जो है छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को किया गया था। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, कैबिनेट मिशन के अध्यक्ष कौन थे? Sir Stafford Stafford Cripps, A V Alexander, Pethick Lawrence या फिर चार्ल्स मेनन। तो आपको बताना है कैबिनेट मिशन के जो अध्यक्ष हैं या कौन थे? तो यह थे Pethick Pethick Lawrence. Option C इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, संविधान सभा में महिलाओं की सदस्य संख्या कितनी थी? पाँच, दस, पंद्रह या फिर बीस। तो आपको बताना है कि संविधान सभा में महिलाओं की सदस्य सदस्य संख्या कितनी थी? तो यह थी पंद्रह। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, कैबिनेट मिशन के तहत संविधान सभा में सीटों की संख्या कितनी निश्चित की गई थी? दो सौ निन्यानवे, तीन सौ नवासी, दो सौ अड़सठ या फिर तीन सौ पंचानवे। तो आपको बताना है कैबिनेट तो आपको बताना है कैबिनेट मिशन के तहत संविधान सभा में सीटों की संख्या कितनी निश्चित की गई थी? तो यह जो है तीन सौ नवासी निश्चित की गई थी। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है, three eighty nine. Question number fifteen है, पाकिस्तान के लिए पृथक संविधान सभा कब गठित की गई थी? छब्बीस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, चौबीस मार्च उन्नीस सौ छियालीस, बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस या फिर दस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस। तो आपको बताना है पाकिस्तान के लिए पृथक संविधान सभा कब गठित की गई थी? तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए कि कब गठित की गई थी। तो यह जो है छब्बीस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को गठित की गई थी। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। और गाइस अगर आप लोगों ने अभी तक भी वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, संविधान सभा चुनाव में मुस्लिम लीग को कितनी सीटें प्राप्त हुई थी? चालीस सीटें, पचास सीटें, साठ सीटें या फिर तिहत्तर सीटें? तो संविधान सभा चुनाव जो हुआ था इस इसमें जो है मुस्लिम लीग को कितनी सीटें प्राप्त हुई थी? तो इसमें जो है तिहत्तर सीटें प्राप्त हुई थी। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है, तिहत्तर सीटें। और आपसे पूछा जाता है कि जो मुस्लिम लीग की स्थापना है किसने की थी? आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए कि जो मुस्लिम लीग की स्थापना है किसने की थी? तो यह जो है आगा खान ने की थी, आगा खान ने, आगा खान ने की थी। और आपसे पूछा जाता है कि मुस्लिम लीग की स्थापना जो है कब की गई थी? तो यह जो है तीस दिसंबर उन्नीस सौ छः में किया गया था। इसे भी आप लोग याद रखिएगा, बहुत पूछा जाता है। इस संविधान सभा चुनाव में मुस्लिम लीग को कितनी सीटें प्राप्त हुई थी? तिहत्तर सीटें प्राप्त हुई थी। इसकी स्थापना आगा खान ने की थी मुस्लिम लीग की स्थापना, और मुस्लिम लीग को मुस्लिम लीग का गठन जो है तीस दिसंबर उन्नीस सौ छः को किया गया था। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, संविधान सभा चुनाव में कौन सी देसी रियासत के प्रतिनिधियों ने भाग नहीं लिया था? जम्मू कश्मीर ने, सिक्किम ने, जूनागढ़ या फिर हैदराबाद। तो इसका सही आंसर क्या है आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो इसका सही आंसर है गाइस ऑप्शन डी, हैदराबाद ने। क्वेश्चन नंबर एटीन है, संविधान सभा का गठन कब किया गया? जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में, जुलाई उन्नीस सौ छियालीस में, मार्च उन्नीस सौ छियालीस में या फिर अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में? तो आपको बताना है संविधान सभा का गठन जो है कब किया गया था? तो यह किया गया था जुलाई उन्नीस सौ छियालीस में। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन कि जो झंडा समिति है इसके अध्यक्ष कौन थे? K M Munshi, doctor Rajendra Prasad, doctor Bhimrao Ambedkar या फिर सरदार पटेल। तो आपको बताना है झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो इसके अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। और संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष भी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, इसे भी आप लोग याद रखिएगा, अक्सर पूछ लिया जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, संविधान सभा की प्रथम बैठक में कितने सदस्यों ने भाग लिया था? तीन सौ नवासी, दो सौ निन्यानवे, दो सौ आठ या फिर दो सौ सात। तो आप लोग बताइएगा संविधान सभा की प्रथम बैठक में कितने सदस्यों ने भाग लिया था? तो इसमें जो है दो सौ सात सदस्यों ने भाग लिया था। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, सच्चिदानंद सिन्हा, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर या फिर वी एन राव। मैंने आपको बताया था कि अस्थायी अध्यक्ष कौन था और स्थायी अध्यक्ष कौन था। स्थायी जो है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, अस्थायी कौन था या सच्चिदानंद सिन्हा थे। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। आप लोग जरूर से नोट डाउन कर लीजिएगा अगर आपको नहीं पता है कि संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष सच्चिदानंद सिन्हा हैं, मतलब थे, और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है स्थायी अध्यक्ष चुने गए थे।
और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर कौन थे? या जो है प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? J V Kripalani, K M Munshi, V N Rao या फिर सरदार पटेल। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार हैं या कौन थे? तो यह जो है वी एन राव थे। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है, V N Rao. Question number twenty three है, संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया था? फिर से पूछ लिया गया है, मैंने आपको दो बार बता चुकी हूँ मैं, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, सच्चिदानंद सिन्हा या फिर बी एन राव। तो जो स्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया था संविधान सभा का? तो यह जो है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। अस्थायी अध्यक्ष सच्चिदानंद सिन्हा, अस्थायी पूछ ले तो सच्चिदानंद सिन्हा। और वी एन राव कौन थे? अभी मैंने आपको बताया है संवैधानिक सलाहकार थे V N Rao. Question number twenty four है, संविधान सभा में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पहली बार किस क्षेत्र में निर्वाचित हुए थे? पूर्वी बंगाल, पश्चिम बंगाल, मुंबई या फिर नासिक। तो आपको बताना है संविधान सभा जो हुई थी इसमें डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पहली बार किस क्षेत्र में निर्वाचित हुए थे? तो यह पूर्वी बंगाल में निर्वाचित हुए थे। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, संविधान सभा में कांग्रेस के कुल कितने सदस्य चुने गए थे? तिहत्तर, दो सौ पाँच, दो सौ दस या फिर दो सौ आठ। तो संविधान सभा में कांग्रेस के कुल कितने सदस्य चुने गए थे? आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा गाइस। तो यह जो है दो सौ आठ सदस्य चुने गए थे। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। और गाइज़ अगर आप लोगों ने अभी तक भी वीडियो को शेयर नहीं किया तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी हिट कर दीजिएगा। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने भारतीय संविधान की आत्मा किसे कहा है? मूल अधिकार को, प्रस्तावना को, राज्य के नीति निर्देशक तत्व को या फिर संवैधानिक उपचारों के अधिकारों को। तो आपको बताना है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने भारतीय संविधान की आत्मा किसे कहा है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यह जो है संवैधानिक उपचारों के अधिकार को कहा है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। संवैधानिक उपचारों के अधिकार को जो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने भारतीय संविधान की आत्मा की संज्ञा दी है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, संपूर्ण संविधान कब लागू हुआ? सबको पता होगा वैसे ही, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उन्नीस सौ पचास या फिर आठ मार्च उन्नीस सौ उनचास। तो आपको बताना है संपूर्ण संविधान जो है कब लागू हुआ था? तो यह लागू हुआ था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, भारतीय संविधान को तैयार करने के लिए कुल कितनी समितियां गठित की गई थी? दस, तेरह, पंद्रह या फिर इक्कीस। तो आपको बताना है भारतीय संविधान को तैयार करने के लिए कुल कितनी समितियों का गठन किया गया था? तो यह जो है तेरह समितियों का गठन किया गया था। और भारतीय संविधान कितने टाइम में बन के तैयार हुआ था? तो दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन में तैयार हुआ था भारतीय संविधान।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? मैंने आपको बताया था K Munshi, B N Rao, doctor Bhimrao Ambedkar या फिर सरदार पटेल। सरदार पटेल। तो आपको बताना है प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो यह जो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, प्रारूप समिति में कुल कितने सदस्य थे? पाँच, छः, आठ या फिर सात? तो आपको बताना है प्रारूप समिति में कुल कितने सदस्य थे? तो इसमें जो है सात सदस्य थे। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, भारतीय संविधान की आत्मा कहलाता है। कौन सा भाग जो है भारतीय संविधान की आत्मा कहलाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मूल अधिकार, प्रस्तावना, संवैधानिक उपचार या फिर मूल कर्तव्य। तो भारतीय संविधान की आत्मा क्या कहलाता है? तो यह जो है प्रस्तावना कहलाती है। अगर पूछा जाता है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किसको जो है संविधान की आत्मा कहा है, तो यह जो है संवैधानिक उपचार है। अगर पूछा जाए ऐसा ही क्वेश्चन कि भारतीय संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है, तो यह जो है प्रस्तावना को कहा जाता है। आप लोग डिफरेंस देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, प्रस्तावना में पहली बार संशोधन कब किया गया? उन्नीस सौ चौहत्तर में, उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ अस्सी या फिर उन्नीस सौ छिहत्तर। तो आपको बताना है प्रस्तावना में पहली बार संशोधन कब किया गया था? तो यह उन्नीस सौ छिहत्तर में किया गया था। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। और अगर अक्सर आपसे पूछ लिया जाता है कि जो पंथ निरपेक्ष शब्द है, पंथ निरपेक्ष शब्द जो है या प्रस्तावना में जो है कौन से संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था, तो यह जो है बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जो है पंथ निरपेक्ष शब्द को जोड़ा गया था प्रस्तावना में। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, संविधान के प्रारूप पर कितने दिनों तक बहस हुई थी? नब्बे दिन, एक सौ दस दिन, एक सौ चौदह दिन या फिर एक सौ पैंतालीस दिन। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो संविधान के प्रारूप पर कितने दिनों तक बहस हुई थी, तो इसमें जो है एक सौ चौदह दिनों तक बहस हुई थी। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, संविधान सभा के द्वारा राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया गया था? तेईस सितंबर उन्नीस सौ सैंतालीस, चौबीस मार्च उन्नीस सौ छियालीस, बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस या फिर पंद्रह जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस। तो आपको बताना है संविधान सभा के द्वारा राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया गया था, तो यह जो है बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया गया था। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि राष्ट्रीय ध्वज जो है इसकी लंबाई चौड़ाई कितनी है, तो यह जो है तीन अनुपात दो है। लंबाई जो है तीन अनुपात तीन है, चौड़ाई जो है दो है। वैसे अगर आपको झंडे के बारे में अपने पता ही होना चाहिए कि लंबाई चौड़ाई क्या है, चौबीस तीलियाँ हैं, ये सब पता होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, संविधान सभा द्वारा राष्ट्रगान को कब अपनाया गया? चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, बाईस मार्च उन्नीस सौ पचास, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ उनचास या फिर छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस। तो आपको बताना है संविधान सभा द्वारा राष्ट्रीय गान को कब अपनाया गया था, तो यह जो है चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को अपनाया गया था। ऑप्शन इसका सही आंसर है चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। अगर आपसे पूछ लिया जाता है कि जो राष्ट्रीय गान है या किसने लिखा था, तो यह जो है रविन्द्रनाथ टैगोर ने लिखा था, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। और कितने समय लगता है इसको गाने में, तो यह जो है बावन बावन सेकंड लगता है।
अगर आपसे पूछ लिया जाए कि राष्ट्रीय गीत राष्ट्रीय गीत जो है, राष्ट्रगीत जो है, इसको गाने में कितना समय लगता है? इसको जो है पैंसठ सेकेंड लगते हैं। और इसको किसने लिखा था? तो जी इसको जो है बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा था, बंकिम चंद्र चटर्जी, ये आप लोग याद रखिएगा। राष्ट्रगान जो है या जनगण मन है, और राष्ट्रगीत किसे कहते हैं? वंदे मातरम को कहते हैं, ये भी आप लोग याद रखिएगा। लोग अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये जो राष्ट्र राष्ट्रगान है इसको गाने में जो है बावन सेकंड लगते हैं, जिस इसको लिखा जो है रविन्द्रनाथ टैगोर ने था। राष्ट्रगीत जो है इसको जो है पैंसठ सेकंड लगते हैं, इससे जो है बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा था। वंदे मातरम जो है इसको राष्ट्रगीत कहते हैं और जनगण मन जो होता है इसको राष्ट्रगान कहते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, भारत का संविधान कैसा है? कठोर है, लचीला है, असंता कठोर, असंता लचीला या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है भारत का संविधान कैसा है। तो यह जो है ना तो अधिक कठोर है ना ही अधिक लचीला है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है, असंता कठोर है असंता लचीला, ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। तो आज का लेक्चर यहीं पे ख़त्म होता है। अगर आपको लेक्चर पसंद आया हो तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके जाइएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी हिट कर दीजिएगा, जिससे कि जो आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम पर मिल पाए। और टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप को भी आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। ग्रुप को जो ग्रुप में जो है आपको एमसीक्यू कराए जाते हैं, मतलब क्विज कराई जाती है, वो भी सारे सब्जेक्ट की, तो आप लोग ज़रूर से ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। और टेलीग्राम चैनल अगर आप ज्वाइन करेंगे तो वहाँ पे आपको जो है इसका पीडीएफ मिल जाएगा और करंट अफेयर का भी पीडीएफ मिल जाएगा, जो कि आपको सुबह कराया जाता है। अगर आप, आप लोग करंट अफेयर को देख लीजिएगा। तो आज का लेक्चर यहीं पे ख़त्म होता है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Keep supporting guys, bye bye.